नमस्कार दोस्तों, आज एक विषय पर हम चर्चा करेंगे। हम भी जाते हैं बाज़ार में, काफ़ी लोगों से मिलते हैं, चर्चा होती है और लोग हमें सवाल पूछते हैं। जनता सवाल पूछेगी तो उसका जवाब तो देना ही पड़ेगा, चाहे कोई भी हो, कोई भी व्यवसाय व्यापार कर रहे हो आप। अगर आपका ग्राहक आपसे कोई सवाल करेगा, आपसे कोई सवाल पूछेगा तो आपको उसका एकदम ईमानदारी से जवाब देना पड़ेगा। जो सच्चाई है उसको बतानी पड़ेगी अगर आपको विश्वास बनाए रखना है तो। तो मित्रों, मैं कहीं मार्केट में निकला था, कुछ हमारे मित्रों से भी वार्तालाप हुई और कुछ अनजाने मित्र थे जो मार्केट में मिल गए थे, उनसे काफ़ी चर्चा हो रही थी कि भाई साहब आप कौन सी गाय पालते हो? तो मैंने कहा मैं एच एफ पालता हूँ और बहुत ही अच्छी ब्रीड की गाय है। तो भाई साहब का सवाल था कि एच एफ कौन सी, वो विदेशी गाय हैं, जर्सी आती है वो? मैं बोला हाँ वही विदेशी गाय हैं, वो जर्सी आती है और होलेस्टियन भी आती है और मैं होलेस्टियन पालता हूँ और बहुत ही अच्छा दूध का प्रोडक्शन लेता हूँ। तो भाई साहब का ये सवाल था कि ये तो गाय नहीं है, इनका दूध तो पीने लायक नहीं होता और ये तो जहर है। तो मित्रों, इस तरह से बाज़ार से हमें सवाल आते हैं, उस समय काफ़ी निराश होती है और हम काफ़ी निराश हो जाते हैं और उनको जवाब नहीं दे पाते। तो दोस्तों, मैंने उन भाई साहब को बड़े प्रेम से जवाब दिया तो भाई साहब आपने गायों के बारे में क्या जाना है? नहीं, हम तो, भाई साहब का सवाल था, जवाब था कि नहीं, हम तो भारत की जो देसी नस्ल की गाय हैं उनको सर्वश्रेष्ठ गाय मानते हैं, जिनके पीठ पे हम्प होता है, बड़े-बड़े सींग होते हैं, उन गायों को हम सर्वश्रेष्ठ मानते हैं और वही असली गाय हैं और इन गायों का दूध नहीं पीना चाहिए, ये राक्षस प्रजाति की गाय है। तो मेरा उन भाई साहब से निवेदन था, भाई साहब मेरी बात थोड़ी आप ध्यान से सुनिए, मैं इसके बारे में आपको विस्तार से बताऊंगा। और उन भाई साहब को मैंने जवाब दिया कि आज भारत में शत प्रतिशत मतलब काफ़ी मात्रा में होलेस्टियन गाय हैं, तो ही तो भी दूध की पूर्ति नहीं कर पा रही है, जो कि सबसे ज़्यादा दूध देने वाली गाय है। मैं ये नहीं कहता कि हमारे भारत की नस्ल की जो गौ माता है वो दूध नहीं देती, क्योंकि उनकी दूध देने की क्षमता जो है वो कम हो गई है। और वो कम किस लिए हुई उसके बारे में भी हम काफ़ी आगे चर्चा करेंगे। उसके बारे में काफ़ी रिसर्च किया है, बहुत सारे लोग रिसर्च कर रहे हैं, हम भी जाते हैं, लोगों से मिलते हैं, वार्तालाप करते हैं, उसमें जानकारी पता चलती है। उनका दूध कम क्यों है, देने की कैपेसिटी तो बहुत है भारतीय ब्रीड के अंदर, लेकिन वो क्यों नहीं दे पा रही है उसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे, वीडियो बनाएंगे बहुत अच्छा। लेकिन जो एचएफ के दूध के बारे में वो भाई साहब को जो मैंने जवाब दिया और उसका प्रूफ भी है, वो मैं आपको बताऊंगा। वो भाई साहब को मेरा ये जवाब था, अगर भारत में एचएफ ना होती तो आपको दूध के लिए लंबी लंबी कतारें लगानी पड़ती, पूर्ति नहीं हो पाता भैंसों से और देसी गायों से दूध की। एचएफ ही एक ऐसी गाय है जो भरपूर मात्रा में दूध देकर आपके दूध की पूर्ति कर रही है, लोगों के घरों तक दूध पहुंच रहा है, डेयरियों में दूध पहुंच रहा है। और आप कहते हो कि दूध नहीं जहर है। अगर वो जहर होता तो भारत सरकार सोई हुई नहीं है, जागृत सरकार है, और जाके कब का इन गायों को यहाँ से बंद करवा दिया होता। ये आपके जो दिमाग में है वो एक गलत वहम है, जहर नहीं है। ये भी ए टू मिल्क जो कहते हैं वो ए टू ही आ रहा है। इस ब्रीड में काफ़ी सुधारा हुआ है और बहुत अच्छी तरह से सुधारा होते जा रहा है। जैसे अपनी देसी गायों का दूध होता है वैसा ही इनका भी दूध होता है। देसी गायों के दूध में फैट की मात्रा ज़्यादा होती है, इसमें उनके एवरेज में फैट की मात्रा कम होती है क्योंकि इनका दूध बड़ी क्वांटिटी में होता है। दोस्तों, उसका आपको अगर रिज़ल्ट देखना है कि भाई आप विदेशी गायों को के दूध को जहर मानते हो और देसी गायों के दूध को अमृत मानते हो, तो 9 तारीख को दैनिक भास्कर के अंदर जो खबर छपी थी जयपुर और कोटा संभाग में, उसको ज़रूर पढ़ लेना, तब आपको पता चल जाएगा कि असली दूध क्या है और नकली दूध क्या है, जहर वाला दूध कौन सा है और बढ़िया दूध कौन सा है। पचास हज़ार लीटर दूध एक दिन में पकड़ा गया नकली दूध। वही दूध तो पैकेट में पैकिंग होके हर घर में पहुंच रहा है। तो भाई साहब, हम तो एक जिंदा जानवर, एक जिंदी गाय जो बहुत ही अच्छी है, उनका अच्छी तरह से उनकी सेवा करके असली दूध आप तक पहुंचा रहे हैं। 24 घंटे तीन सौ पैंसठ दिन, कोई भी मौसम हो उसमें हम रुकते नहीं और आपके लिए दूध का उत्पादन कर रहे हैं। और आप हमें सीधा सीधा बता रहे हो कि आप तो ये जहर का उत्पादन कर रहे हैं। भाई साहब, अगर आपको शंका हो, आप कोई भी लैब में चेक करवा सकते हो, कोई भी जगह पे जाके आप चेक करवा सकते हो, क्योंकि ये पीने की चीज़ है और दूध है, अमृत है। एचएफ का दूध हमारे भारतीय नस्ल की गायों के जैसा ही है, लेकिन इसमें फैट की मात्रा कम है। फैट की मात्रा कम होने का कारण यही है क्योंकि इनके दूध देने की क्षमता बहुत ज़्यादा है और दूध अच्छा है, इसमें कोई तरह की बीमारी नहीं है और पीने योग्य दूध है। पूरे देश में एचएफ आज दूध की पूर्ति कर रही है। मैं तो एचएफ को बहुत ही अच्छी गाय मानता हूँ और इस पर बहुत ही आगे ब्रीड पर काम कर रहा हूँ। 50 से 60 लीटर तक दूध देने की कैपेसिटी की गाय बना रहा हूँ और ईमानदारी से काम करूँगा और करता जाऊँगा और अच्छा दूध का उत्पादन लूँगा। धन्यवाद दोस्तों।